किसी भी नंबर का previous divisible और next divisible नंबर मालूम करना है तो क्या करेंगे उसके लिए floor और ceiling लगाएंगे जैसे मान लिए ये वाला नंबर आपका है A2 में तो is equal to floor करेंगे आप जैसे ये floor में आप देखे ये वाला आप लेंगे और comma मान लिए इसका निकालना है 7 से तो 7 में देख तरीके से आपका previous number मिल जाएगा यहां पर सारा और अगर आप सीलिंग निकालते तो 45 का is equal to ceiling जब करेंगे आप तो ceiling में क्या करेगा ये इस वाले नंबर का कॉमा 7 से ही मैं निकालना हूं जिससे मैंने floor निकाला है तो next निकालेगा 45 से उपर कौन से नंबर आएगा उन्चा के लिए good bye